दोस्तों, ये कहानी उन दिनों की है जब मैं गांव से पहली बार दिल्ली नौकरी करने के लिए गया था। मैं अपने एक दोस्त के यहां रहता था और दिल्ली में काफी चकाचौंध थी। वहां रात क्या दिन क्या पता ही नहीं चलता। रात में भी खूब शोर शराबा रहता, मुझे खूब मजा आता था। पास ही एक बिल्डिंग बन रही थी, वहां काफी लोग काम करते थे जो यूपी बिहार के थे और मुझे उनसे दोस्ती भी हो गई थी। मैं चाय की टपरी पर सुबह डेली जाया करता था और बैठ के उन लोगों के साथ चाय पिया करता था। मेरा दो दोस्त है, वह रात में ड्यूटी करता था और मैं दिन में ड्यूटी करता था। एक दिन मैं रात में ड्यूटी करने लग गया। रात के तकरीबन 12 बजे मेरा काम खत्म हो गया और मैं अपने घर की तरफ रवाना हो गया। मैं अपने मोबाइल में ईयरफोन लगाकर गाना सुन रहा था और गुनगुनाते रास्ते के सड़क के किनारे किनारे चला आ रहा था। सड़क पर गाड़ियां खूब रफ्तार में चल रही थी, खूब शोर शराबा था सड़क पर, लेकिन बगल में सब सो रहे थे और आसपास में जितनी भी बिल्डिंगें थी लोग तकरीबन सब सो चुके थे। मुझे आभास हुआ कुछ दूर चलने पर कि जैसे मेरे पीछे पीछे कोई चल रहा है। मैंने कान से ईयरफोन निकाल लिया और पीछे पलट कर देखा, पर वहां कोई नहीं था। फिर भी मैं आराम से ईयरफोन लगा गाना सुनता हुआ उस कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के पास पहुंच गया जहां वह नई बिल्डिंग बन रही थी। बस बिल्डिंग के थोड़ी सी दूर ही मेरा घर था, पर रास्ता उसी बिल्डिंग होकर गुजरना पड़ता था। उस बिल्डिंग के पास आने पर मुझे फिर एहसास हुआ कि शायद कोई मेरे पीछे आ रहा है। मैंने पीछे पलट कर देखा, काफी दूर एक औरत चलती हुई मेरी तरफ आ रही थी। शायद वो उसका भी घर आसपास में ही हो, इसलिए मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया और आराम से अपने घर की तरफ गुनगुनाता हुआ चल दिया। मैं घर पहुंचकर आराम से नहा धोकर पलंग पर लेटकर टीवी देखने लगा। टीवी देखते देखते और थोड़ी सी रात हो गई। तकरीबन 3 बजे के करीब दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई। खटखटाने की आवाज सुनकर मैं चौंक गया। 3 बज रहे थे। मैंने सोचा शायद मेरा दोस्त आ गया हो। मैंने आवाज लगाई, कौन? तो मेरे दोस्त की आवाज आई, मैं हूं, दरवाजा खोलो। मैंने कहा चलो मेरा दोस्त आ गया है। मैं दरवाजा खोलने पहुंच गया। जब मैंने दरवाजा खोला तो सामने देखता हूं एक औरत खड़ी है। उसके कपड़े काफी मैले हैं, बाल खुले हुए हैं। मैं उससे कुछ पूछता उससे पहले ही उसने मुझसे कहा कि पानी मिलेगा। अब मैं उससे कोई सवाल कर ही नहीं सकता था, क्योंकि कोई प्यासा अगर पानी मांगे तो पानी देना अपना फर्ज होता है। सो मैं पानी देने के लिए घर के अंदर चला गया। मैं पानी देकर जैसे ही लौट रहा था, मेरे मन में काफी ख्याल आ रहे थे। मैं सोच रहा था कि इतनी रात ये 3 बजे के करीब कौन औरत हो सकती है जो मुझसे पानी मांग रही है।
आखिर कौन है ये? मेरे दोस्त की आवाज आई, पर दोस्त तो वहां था नहीं कहीं। मैंने मन में सोचा कि मेरे दोस्त को फोन कर लूं। फिर मैंने कहा चलो बहुत देर से खड़ी होगी तो पानी उसे दे देता हूं पहले, फिर कुछ ऐसा घटना घटेगी तो मैं मेरे दोस्त को फोन करूंगा। ऐसा करके मैं उसके पास पहुंच गया। मैंने दरवाजे के पास देखा तो वहां कोई नहीं था। वो औरत का दूर दूर तक अता पता नहीं। मैंने बाहर निकलकर देखा तो झिंगुरों की आवाज सुनाई पड़ रही थी, जो काफी डरावनी थी। मेरे शरीर में सिहरन पैदा हो गई, हवाएं साए साए करके चल रही थी। मैंने देखा कि शायद कोई जाग रहा हो। तकरीबन तीन बज गए हों। आसपास में मैंने देखा पर वहां कोई जाग नहीं रहा था। दूर सड़क से गाड़ियों की आवाज सुनाई दे रही थी, हॉर्न की। मुझे भय काफी लग रहा था। मैं जल्दी जल्दी घर के अंदर गया, छिटकिली लगाई, दरवाजा बंद करके पलंग पर लेट गया। अब मुझे काफी डर लग रहा था, हिम्मत नहीं हो रही थी फिर नींद आने की। मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। मैं पलंग पर इधर से उधर, इधर से उधर छटपटा रहा था। थोड़ी देर बाद सुबह हुई, पांच बजा। मैं चाय की टपरी पर पहुंच गया चाय पीने के लिए। मैंने वहां के मजदूरों से बात की। मैंने कहा कि यार मेरे साथ ऐसी ऐसी घटना घटी, जब मैं रात को काम से लौट रहा था तो मुझे लगा कि मेरे पीछे पीछे कोई औरत आ रही थी और तकरीबन तीन बजे के करीब एक औरत मुझसे पानी मांगने आई। तो उसमें से एक मजदूर ने मुझसे कहा कि क्या तुमने पानी दिया? मैंने कहा हाँ, मैं पानी लेने गया, लेकिन वो पानी लेकर जब मैं लौट कर आया तो औरत वहां नहीं थी। उसने कहा तुम्हारी जान बच गई, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर कोई रात को दरवाजा खटखटाए तो तुम्हें जान लेना चाहिए कि कौन है, उसके बाद ही तुम्हें दरवाजा खोलना चाहिए। और अगर औरत पानी मांगे तो तुम्हें पानी नहीं देना चाहिए था, उससे सवाल पूछने चाहिए थे। मैंने कहा अरे यार कोई पानी मांगे और प्यासा हो तो उसे पानी देना मेरा फर्ज बनता है। तो उसने कहा कि फर्ज के चक्कर में तुम्हारी जान चली जाती है आज, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ कई लोगों ने ऐसी घटना देखी है, कई लोगों के साथ ऐसी घटना घटी है कि कोई प्यासी आत्मा पानी मांगने के लिए आती है, शायद प्यास से उसकी मौत हो गई है ऐसा लगता है। वो बार बार पानी ही सिर्फ मांगती है हर आदमी से। रास्ते पर भी कई बार कई लोगों से उसने पानी मांगे हैं और जब उसको पानी देने के लिए मुड़ा तो औरत गायब थी, वहां पर नहीं थी। तो तुम्हें सोच समझकर ऐसा काम करना चाहिए। मैंने मेरे दोस्त को भी ये बात बताई। दोस्त ने कहा कि अरे तू बहुत मूर्ख आदमी है, क्या तू गांव में रहता है, तुझे ये सब जानकारी नहीं है, तुझे पता नहीं है? मैंने कहा यार गांव में अलग बात है, ये तो शहर है, शहर में ऐसी घटना कैसे घट सकती है? तो उसने कहा घटनाएं भूत प्रेत आत्माएं कहीं भी हो सकती है, ये आपके घर में हो सकती है, शहरों में हो सकती है। क्या शहर में लोग नहीं मरते? क्या यहां लोग नहीं मरते? क्या उनकी आत्मा यहां नहीं हो सकती? मैंने कहा हाँ यार ऐसा हो सकता है। तब से मैंने कान पकड़ लिया कि रात की ड्यूटी तो मैं नहीं ही करूंगा, और अगर करूंगा भी तो मैं कंपनी में ही सो जाऊंगा, पर मैं रात में तो वापस नहीं आऊंगा और इस एरिया में तो बिल्कुल नहीं आऊंगा।
दोस्तों, कहानी कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत जल्दी मैं एक गिफ्ट की घोषणा करने वाला हूं। तब तक के लिए हमें आज्ञा दे, धन्यवाद।